नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो एक केमिकल इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं और केमिकल इंडस्ट्रीज में जितने सारे लीडर्स कंपनी है, आप सभी जानते हैं केमिकल इंडस्ट्रीज अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं। जैसे अ, अदिसाब्स इंडस्ट्रीज में भी केमिकल्स है, साथ ही साथ पेंट इंडस्ट्रीज में भी है, रबर इंडस्ट्रीज में भी है, तो साथ ही साथ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में भी है, साथ ही साथ आप देखेंगे तो एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज में भी है। तो केमिकल्स हर जगह पे लगते हैं। तो इसी से जुड़े हुए एक कंपनीज के बारे में जो डिस्कस करूँगा जो इंडिया के टॉप 5 रैंकिंग में खुद का नाम शामिल कर चुके हैं। तो टॉप 5 कंपनी कौन है तो उसके बारे में डिस्कशन करूँगा, क्योंकि एक, एक बेस्ट कंपनी है और इस कंपनी के मल्टी बैगर बनने का पॉसिबिलिटी बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि इसका जो क्लाइंट्स है वो इंडिया के top top number 1 number 2 position में रहने वाला कंपनी से। तो चलो मैं पूरा डिटेल डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information, update, news इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो कंपनी कौन सा है, कंपनी का नाम कौन सा है? कंपनी का नाम है deepak nitrite. तो deepak nitrite एक केमिकल इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं और आप सभी जानते हैं, मैं कुछ दिनों पहले ये जो पिक्चर है, ये पिक्चर में आपको इसके ऊपर वीडियो भी बना के दिया था। एक बार deepak nitrite के, अ, एक मतलब फैक्ट्रीज में आग लग गए थे, तो उसके ऊपर मैं वीडियो आपको बना के दिया था। तो अभी जो मतलब जो, जो चीज़ आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ कि इस कंपनी का खासियत क्या है वो आपको देखना है। तो क्या आग लग गया, कंपनी बर्बाद हो गया, उस तरीके से तो बहुत सारे क्वेश्चन पहले हो चुके हैं, तो मैं उसको डिस्कस नहीं करूंगा। देखिए इस तरीके से सिनेरियो तो चलते रहते हैं, कंपनीज का बिजनेस में चलते रहते हैं, हादसा तो होते ही रहते हैं। तो इस कंपनी में क्या स्ट्रेंथ है, क्या फ्यूचर में वो मल्टीबैगर बनेंगे, तो चलो उसी के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले जो पॉइंट्स है आप देखेंगे तो इसका कंपैरिजन के हिसाब से जितने सारे केमिकल इंडस्ट्रीज कंपनी है उनमें से नंबर 1 पीडीलाइट है, उसके बाद एफ एस आर एफ है, गुजरात, अ, यहाँ पे देखिए जो गुजरात कंपनीज है, साथ ही साथ आप देखेंगे तो सो, सोलर इंडस्ट्रीज है, उसके बाद deepak nitrite है। तो deepak nitrite जो है वो कौन सा सेक्टर में है, केमिकल इंडस्ट्रीज के ऊपर। तो कंपनी का, का स्ट्रेंथ है, सबसे पहले वो आपको दिखा दूं। तो कंपनी का जो स्ट्रेंथ है, कंपनी का जो स्ट्रेंथ है, मैं आपको पहले दि-, जो चीज़ दिखाने वाला हूँ वो है कंपनी का कस्टमर। कंपनी कौन सा कौन सा कस्टमर को माल बेचते हैं।
देखिए जिस जो नाम आपको मैं दिखाऊंगा वो इंडिया के टॉप वन टू नंबर में पोजीशन में है। इंडियन ऑयल आप सभी जानते हैं, रिलायंस आप सभी जानते हैं, लॉरियल ये भी प्रोडक्ट आपने जानते हैं, निरमा इसका भी नाम सुने हैं, साथ ही साथ हिंदुस्तान यूनिलीवर्स, साथ ही साथ आप देखेंगे तो बी बी एस एफ। तो इस तरीके से बहुत सारे कंपनीज है। आप देखेंगे तो रील्स इंडिया लिमिटेड जो टाटा ग्रुप के है, तो ये भी इस कंपनी से प्रोडक्ट खरीदते हैं। टाटा ग्रुप का खुद का केमिकल इंडस्ट्री होने के बाद भी इस कंपनी को प्रोडक्ट खरीदते हैं। तो इसकी स्ट्रेंथ आपको यहाँ पे सामने ही दिख रहा है। साथ ही साथ कंपनी के और भी डेटा आपको दिखा दूँ, मतलब कंपनी का जो प्रोडक्ट है, मतलब कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो कौन सा कौन सा इंडस्ट्रीज में कंपनी बेचते हैं। आप देखेंगे तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के ऊपर भी कंपनी माल बेचते हैं, एग्रीकल्चर के ऊपर भी बेचते हैं, यहाँ पे देखिए रीजन्स के ऊपर भी बेचते हैं, साथ ही साथ पर्सनल केयर्स के ऊपर भी प्रोडक्ट बनाने के लिए इसका केमिकल जरूरत है, पेपर्स बनाने के लिए भी, साथ ही साथ यहाँ पे देखिए डाइज एंड पिगमेंट्स के ऊपर भी है, अधीसाब के ऊपर भी, अधीसाब आप सभी जानते हैं जो पीडीलाइट इंडस्ट्रीज है उसको अधीसाब कंपनी बोला जाता है, उसका जो प्रोडक्ट है उसके लिए भी केमिकल्स की जरूरत होते हैं, वो भी इस कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, मतलब प्रोडक्ट सेल करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पेट्रोकेमिकल्स के ऊपर, यहाँ पे देखिए कोटिंग्स के ऊपर, फ्यूल मतलब एडिक्टिव के ऊपर, साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं डायग्नोस्टिक्स के ऊपर, एंड देखिए मतलब अदर केमिकल्स के ऊपर, तो जो मतलब बॉडी स्प्रे होते हैं, जो रूम्स फ्रेशनर होते हैं, तो उस तरीके से प्रोडक्ट्स भी इसी केमिकल से बनते हैं। तो कंपनी की जो स्ट्रेंथ है वो बहुत स्ट्रांग है। तो मैं कंपनी का और भी एक चीज़ दिखा दूँ, कंपनी सिर्फ इंडिया में नहीं थर्टी कंट्रीज के साथ बिजनेस करते हैं, थर्टी कंटेंट्स कंटेंट्स कंपनी के ऊपर है, तो फिफ्टी सिक्स प्लस एप्लीकेशंस के ऊपर कंपनी काम करते हैं, मतलब अलग-अलग प्रोडक्ट वो बना चुके हैं। वन थाउजेंड प्लस इसका कस्टमर्स है। आप कहेंगे सर हज़ार कस्टमर, इसमें क्या होगा? वन थाउजेंड कस्टमर मतलब इसका बड़े से डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर के बारे में बात किया जा रहा है। हंड्रेड प्लस से भी ज़्यादा इसका प्रोडक्ट्स है। तो कंपनी का जो स्ट्रेंथ है वो आपको यहाँ पे दिख चुके हैं। कंपनी देखिए पचास साल पुराना कंपनी हो चुके हैं, लार्जेस्ट प्रोडक्ट बनाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी इंडिया के सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्रोडक्ट बनाते हैं। यहाँ पे देखिए साथ ही साथ कंपनी का जो नेट रेवेन्यूज है वो six thousand eight hundred forty five crore के आसपास है, बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस है। मैन्युफैक्चरिंग जो फैक्ट्रीज है, सिक्स फैक्ट्रीज है, इनमें से एक फैक्ट्रीज में आग लग गए थे, वो भी ठीक हो गया, कोई बात नहीं। तो कंपनीज के जो स्ट्रेंथ है वो वो आपको मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ कि कंपनी किस तरीके से खुद को आगे लेके आया। तो सिर्फ देखिए कितने बड़ा बिजनेस किया, वो सबसे इम्पोर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ कंपनीज के फंडामेंटली एंड फाइनेंशियली ग्रोथ कितना है वो भी आपको देखना चाहिए। देखिए अगर मैं बाकी कंपनी से इस कंपनी को कंपैरिजन करूँ तो दीपक जो नाइट्राइट है इसका कंपैरिजन करूँ तो कंपनी का return of equities best level में देखा, जितने सारे कंपनीज है उसको भी टक्कर दे पाए इस कंपनी। और दूसरी बात, इसका डेप्थ ऑफ इक्विटी बाकी कंपनी से सबसे ज़्यादा कम है, सबसे ज़्यादा कम इसका डेप्थ है। साथ ही साथ मार्केट कैप टू सेल्स भी कम है, साथ ही साथ कंपनी का पीबीपीए रेशियो भी बहुत कम है। तो इसका मतलब कंपनी में जो स्ट्रेंथ है वो आपको कंपटीटर के हिसाब से बाकी जितने सारे कंपनी है, जैसे पीडीलाइट हो गया, एसआरएफ हो गया, गुजरात हो गया, सोलर इंडस्ट्रीज हो गया, ये सारे कंपनीज को वो टक्कर दे पा रहे हैं। तो यही स्ट्रेंथ है मैं कंपनीज के बारे में, इसीलिए मैं आपको बता रहा कि इस कंपनी के ऊपर आपको कभी भी मौका मिले तो ऑब्वियसली इस कंपनी के ऊपर जरूर सोचना, क्योंकि कंपनी ने कुछ दिनों पहले क्वार्टर के रिजल्ट भी सामने लेके आए। हाँ, थोड़ा सा इस बार रिजल्ट उतना खास नहीं हुआ, तो फिर भी देखिए हर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छा होगा ऐसे कुछ गारंटी नहीं होता। तो प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी देखिए कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है, यही सबसे बड़ा खासियत है। कंपनी आपको रिटर्न भी जबरदस्त रिटर्न दिया, तगड़ा रिटर्न दिया। 10 साल में 50% 60% के ऊपर रिटर्न देना कोई आम बात नहीं है। तो इस चीज़ को भी आपको देखना चाहिए। सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत तगड़ा है, कंपनी अच्छा है, इसलिए इंस्टीट्यूशन भी इसके ऊपर भरोसा करना लग गया, क्योंकि 10% 16% के आसपास इसका पहले था, उसी लेवल के आसपास अभी भी होल्डिंग है। तो प्रोमोटर के बाद पब्लिक के पास भी होल्डिंग है। तो कंपनी का एक चीज़ आपको हमेशा मैं दिखाता हूँ, कैश फ्लो। कैश फ्लो बहुत, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी ये बहुत इंपॉर्टेंस होते हैं, क्योंकि कंपनी कितना भी काम कर ले, कुछ भी कर ले, उसका कैश फ्लो अगर ठीक नहीं है तो कुछ भी संभव नहीं है, क्योंकि कैश फ्लो उसको बताता है कंपनी के हाथ में टाइम टू टाइम पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ऑब्वियसली टाइम टू टाइम पैसा आ रहा है, यही सबसे बड़ी खासियत होगा। तो कंपनी एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या दिया, तो देखिए एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से कंपनी डिविडेंड हर साल में एक बार दो बार करके देते रहते हैं। बोनस भी कंपनी 2014 में एक बार दिया है। स्प्लिट भी कंपनी कर चुके हैं, मतलब अभी फेस वैल्यू 2 रुपया है, वन इस टू फाइव रेशियो का बोनस दे चुके हैं। राइट इश्यू भी कंपनी लेके आए थे। तो एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से बहुत सारे चीज़ कंपनी आपको दे चुके हैं। अभी कंपनी का एक्सटेंड में आपको दिखा दूँ, कंपनी का डिविडेंड पे आउट उतना खास नहीं है, फिर भी कोई बात नहीं, कंपनी फ्यूचर में जरूर इस तरीके से चीज़ को चेंज करेगा। तो कंपनी का देखिए एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ, कंपनी का कर्जा जो एकदम ना के बराबर है। तो यही सबसे बड़ा खासियत है कंपनी के लिए। जो कंपनी इसका कर्जा कम रहेगा वो कंपनी आज नहीं तो कल वो खड़ा जरूर हो पाएंगे। ऑब्वियसली खड़ा है और भी स्ट्रेंथ उसको देखने को मिलेगा। तो कंपनी अभी 28,000 करोड़ के आसपास है, तो इसको मल्टीबैगर बनने के पॉसिबिलिटी हायर चांसेस है। तो इस कंपनी के ऊपर स्टडी जरूर करिएगा, क्योंकि जब कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से देखा तो कंपनी का चार्ट पैटर्न आप देखेंगे तो टोटली अप टेन में है। तो कंपनी इसका हाई था कितना, तीन हज़ार के आसपास, आज वो चल रहा है दो हज़ार के आसपास। तो यही इसी का फ़ायदा आपको उठाना चाहिए, क्योंकि हज़ार पॉइंट्स के आपको डिस्काउंट में कंपनी आपको इस कंपनी का प्रोडक्ट दे रहा है। तो खरीदना है क्या बेचना है वो आपके हाथ में होगा, क्योंकि आप बहुत स्मार्ट इन्वेस्टर हैं, मैं जानता हूँ, उसके हिसाब से काम करिए। मेरा काम था कंपनी के बारे में डिटेल्स डिस्कस करना, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने मैं रख चुका हूँ। तो कंपनी की इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।